इस वीडियो में हम समांतर रेखाओं, parallel lines और तिर्यक रेखाओं के विषय में जानेंगे। तिर्यक रेखा वो होती है जो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करती है। चलिए सबसे पहले हम ये समझते हैं कि समांतर रेखाएँ क्या होती हैं। एक परिभाषा के अनुसार ऐसी दो रेखाएँ हैं जो एक ही तल में हो, और जब मैं तल की बात करता हूँ तो मेरा मतलब एक फ्लैट टू डायमेंशनल सरफेस से है, जैसे ये स्क्रीन। ये स्क्रीन भी एक तल है। एक तल में ऐसी दो रेखाएँ जो आपस में कभी नहीं मिलती, समांतर रेखाएँ कहलाती हैं। चलिए इन्हें बनाते हैं। मान लीजिए कि ये रेखा इस दिशा और इस दिशा में अनंत तक आगे बढ़ रही है। अब हम दूसरी रेखा भी बनाते हैं। अब ये दोनों रेखाएँ समांतर होंगी और एक दूसरे से कभी नहीं मिलेंगी। अगर आप इन्हें सीधी रेखाओं के रूप में देखें तो ये ठीक एक ही दिशा में आगे बढ़ रही हैं और आपस में कभी नहीं मिलेंगी। अब अगर आप सोच रहे हैं कि कौन सी रेखाएँ समांतर नहीं होती हैं, तो ये हरी रेखा और ये गुलाबी रेखा समांतर नहीं है। स्पष्ट रूप से ये रेखाएँ एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही हैं, तो ये दोनों रेखाएँ समांतर हैं। कई बार हम इन रेखाओं की दिशा को बताने के लिए एरो बना देते हैं। ये दोनों रेखाएँ समान दिशा में बढ़ रही हैं, लेकिन ये एक दूसरे को कभी प्रतिच्छेद नहीं करेंगी। अब हम ये जानेंगे कि यदि कोई तीसरी रेखा इन दोनों समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करे तो क्या होगा। चलिए अब हम उस तीसरी रेखा को बनाते हैं। ये हमारी तीसरी रेखा है। ये रेखा जो इन समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद कर रही है, इसे तिर्यक रेखा, transversal lines कहते हैं। जब एक तिर्यक रेखा दो समांतर रेखाओं को काटती है तो इनके द्वारा बनाए गए कोणों में हमें संबंध प्राप्त होते हैं। ये संबंध बहुत महत्वपूर्ण है और साथ ही समझने में आसान भी हैं। तो पहला संबंध यह है कि यदि ये दोनों रेखाएँ समांतर हैं तो ये संगत कोण, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर होंगे। आप देख सकते हैं कि जब ये गुलाबी रेखा इस पीली रेखा को प्रतिच्छेद करती है तो चार कोण बनते हैं। एक कोण यहाँ है जिसे मैं हरे रंग से दिखा रहा हूँ और दूसरा कोण यह है जिसे नारंगी रंग से दिखा रहा हूँ। एक और कोण यह है जिसे गहरे हरे रंग से दिखा रहा हूँ और एक कोण यह है जिसे मैं बैंगनी रंग से बना रहा हूँ। तो ये चार कोण हैं। अब आप ये सोचेंगे कि इनमें संगत कोण कौन से हैं। मान लीजिए कि हम ये कोण ले रहे हैं तो इस कोण का संगत कोण ये है। स्पष्ट करने के लिए इसे भी उसी रंग से बनाता हूँ। तो ये दोनों संगत कोण हैं और ये दोनों संगत कोण बराबर होंगे। अगर हम इसे 70 डिग्री का मान लें तो ये भी 70 डिग्री का ही होगा। अगर आप किसी सीधी लकड़ी को तिर्यक रेखा के रूप में प्रयोग करें और उसकी दिशा में निरंतर परिवर्तन करें तो आप पाएँगे कि हमेशा ये दोनों कोण बराबर ही होंगे।
मैं आपको एक और उदाहरण से समझाता हूँ। अगर ये दो समांतर रेखाएँ हैं और ये एक तिर्यक रेखा है जो यहाँ एक बहुत छोटा कोण बना रही है, तब भी आप देख सकते हैं कि ये कोण इस कोण के बराबर है। ये दोनों संगत कोण हैं और इनका माप बराबर होगा। जैसे यहाँ इन दोनों का माप बराबर है। ये अन्य संगत कोणों के लिए भी मान्य है। अगर हम इस कोण को लें तो ये कोण इस कोण के बराबर होगा और ये कोण इसके बराबर होगा। अगर ये 70 डिग्री होगा तो ये नीचे वाला कोण भी 70 डिग्री का होगा। इसी प्रकार ये कोण और ये कोण भी बराबर होंगे। तो संगत कोण सर्वांग सम होते हैं। मैं इसे लिखता हूँ। संगत कोण कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर होते हैं। जैसे यहाँ ये और ये ये और ये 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 और ये ये संगत कोण है। अब हम कोणों के एक नए समूह की बात करते हैं जो आपस में समान होते हैं। इन्हें वर्टिकल एंगल्स या ऑपोजिट एंगल्स कहते हैं। अगर हम इस कोण को लें और इसके प्रतिच्छेदन बिंदु से ठीक सीधे आगे बढ़ें तो हमें यह कोण मिलेगा और ये इसके बराबर है। इन कोणों को मुझे ऑपोजिट एंगल्स कहना ज़्यादा पसंद है, क्योंकि ये कोण हमेशा वर्टिकल नहीं होते हैं। कई बार ये क्षैतिज यानी हॉरिजॉन्टल भी हो सकते हैं। इन्हें शीर्ष भिमुख कोण भी कहा जाता है। तो ऑपोजिट एंगल्स या वर्टिकल एंगल्स बराबर होते हैं। इसलिए अगर ये 70 डिग्री है तो ये भी 70 डिग्री होगा। और अगर ये 70 डिग्री है तो ये भी 70 डिग्री ही होगा। ये रोचक है। अगर ये 70 डिग्री है और ये 70 डिग्री है, और अगर ये 70 डिग्री है तो ये भी 70 डिग्री होगा। इसके अनुसार जितना माप इस कोण का होगा, उतना ही माप इस कोण का होगा, क्योंकि ये इस कोण के बराबर है और ये इस कोण के बराबर है। अब हम इस नारंगी और इस कोण के बीच के संबंधों को समझेंगे। आप देख सकते हैं कि जब आप इन दोनों कोणों का योग करते हैं तो ये एक वृत्त की आधी दूरी तय करने के बराबर है। अगर हम यहाँ हरे रंग के कोण से शुरू करते हैं और इस नारंगी रंग वाले कोण तक आते हैं तो असल में हम एक वृत्त की आधी दूरी तय कर लेंगे, जो 180 डिग्री के कोण के बराबर है। तो इस हरे और इस नारंगी कोण का योग 180 डिग्री है मतलब ये संपूरक कोण है। अगर ये कोण 70 डिग्री का है तो ये नारंगी कोण 110 डिग्री का होगा, क्योंकि इन दोनों कोणों का योग 180 डिग्री है। अब अगर इस कोण का माप 110 डिग्री है तो इस कोण का माप क्या होगा? असल में ये कोण इस 110 डिग्री के कोण का शीर्ष भिमुख कोण है, इसलिए इसका माप भी 110 डिग्री होगा। हम ये भी जानते हैं कि ये कोण इस कोण का संगत कोण है, इसलिए ये कोण भी 110 डिग्री का होगा। या हम ऐसे भी देख सकते हैं कि ये 70 डिग्री का है और ये दोनों संपूरक कोण हैं, इसलिए इनका योग 180 डिग्री होगा। तो हम यहाँ से भी इसका मान निकाल सकते हैं।
अब चूँकि ये 110 डिग्री है और ये इसका संगत कोण है तो ये भी 110 डिग्री का कोण होगा। आप ऐसा भी कह सकते हैं कि चूँकि ये दोनों शीर्ष अभिमुख कोण हैं, इसलिए ये समान होंगे। या आप ये भी कह सकते हैं कि ये कोण इस कोण का संपूरक कोण है, इसलिए इन दोनों कोणों का माप 180 डिग्री होना चाहिए। या आप इन दो संपूरक कोणों को भी ले सकते हैं, क्योंकि इन दोनों कोणों का मान भी 180 डिग्री होगा। इस प्रकार आप देख सकते हैं कि इन कोणों के मान ज्ञात करने के बहुत सारे तरीके हैं, और अगर हमारे पास एक कोण हो तो हम बाकी के सभी कोणों का मान भी निकाल सकते हैं।